बाबा का बुलडोजर काफी ज्यादा चर्चाओं का विषय बन चुका है। आखिरकार क्यों है ऐसा, आज इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। दरअसल उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव में बाबा ने एक बार फिर से वापसी कर ली है, यानी कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath ने गैर कानूनी तरीके से अगर किसी ने कोई जमीन को कब्जा कर रखा है तो वहां पर बाबा ने अपना बुलडोजर चलवाया, जिसके बाद उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री यानी कि yogi adityanath बाबा के बुलडोजर के नाम से काफी ज्यादा फेमस हो चुके हैं। अब एक ऐसा ही मामला सामने आ रहा है, दरअसल एक ऐसा मामला सामने आ रहा है जो है मध्य प्रदेश का। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने भी बाबा की कॉपी करी, यानी कि उन्हीं के दिखाए हुए कदमों पर चल रहे हैं। अभी क्या है पूरा मामला, हम चाहते हैं इससे पहले आप ये पूरी वीडियो देखिए। ये जो मामला सामने आया है मध्य प्रदेश का, यानी कि मध्य प्रदेश के भोपाल का, तो इस मामले में ये था कि एक नाबालिग बच्ची का गैंगरेप किया था तीन आदमियों ने। उसके बाद मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री यानी कि शिवराज चौहान ने उनके घर पर बुलडोजर चलवाया। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने कहा है कि अगर इस तरीके से कोई गलत काम करेगा तो अब वो समय आ चुका है कि बुलडोजर चलवा दिया जाएगा। अभी बुलडोजर का तो आप सभी को पता है। अब जिस तरीके से ये शिवराज सिंह चौहान का मामला सामने आया, जिस तरीके से गैंगरेप जिस बच्ची का किया था, उन्होंने उसके घर पे बुलडोजर चलवाया, तो आप समझ सकते हैं कि भाजपा वाले अब किस तरीके की राजनीति कर रहे हैं। मतलब बुलडोजर चलवाने का मतलब है कि अगर आपने अब कुछ भी गलत किया तो ये समय है कि सरकार का वेट नहीं किया जाएगा, किसी भी कानूनी तरीके से वेट नहीं किया जाएगा, कोर्ट तक का फैसला जल्दी नहीं माना जाएगा। अब आप सोच सकते हैं कि किस तरीके से उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में राजनीति हो रही है। हालांकि बाबा के बुलडोजर से लोग काफी ज्यादा खुश हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं बाबा yogi adityanath यानी कि मुख्यमंत्री yogi adityanath ने कहीं ना कहीं कुछ सही भी काम किया है। जिस तरीके से लोग गैर कानूनी जमीनों पर कब्जा करते हैं तो वहां पर उन्होंने बुलडोजर चलवाकर एकदम सही किया। और जिस तरीके से मध्य प्रदेश का मामला सामने आया है, जहां पर शिवराज सिंह चौहान ने जिस तरीके से लोगों के घर पे ये बुलडोजर चलवाया, तो वाकई ये कहीं ना कहीं सही था। और इस तरीके की अब राजनीति तो होगी ही। साफ है कि अगर कहीं भी गलत होगा तो वहां पर इंतजार नहीं होगा। अब साफ समझ आ रहा है, लेकिन आपको क्या लगता है कि जिस तरीके से ये मामला सामने आया है, क्या ये सही था? क्या गैंगरेप वालों को ये सजा देनी सही थी? अपनी राय जरूर साझा करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ज्यादा अपडेट्स के लिए फॉलो करें outhum news. धन्यवाद।